बिसमिल्ला रख्मारे रहीम, अस्तामलीकूम वीवर्स आज हम वेलवट के जो है वो स्टिच करके आपको दिखाएंगे बहुत से जो है लोग कहते हैं कि वेलवट हमसे घर पर स्टिच नहीं होती या घर पर वेलवट को स्टिच करना खुश्किल होता है इसके किनारे या एजिस जो है वो मैं आपको मोड़ कर दिखाऊंगी सबसे पहले आपने जो ध्यान रखना है वो ये रखना है कि वेलवट के लिए हम जो है वो छोटे नमबर की सुई यूज नहीं करते मैं यहाँ पे ये 18 नमबर की सुई इसको परिफैक्ट वेलवट को सीएगी वेलवट को जब हम किनारा इस तरह टर्न लगाते हैं एक बार और दो बार ठीक है तो ये इसके तीन तहें बन जाती है तु तीन तहें वेलवटड मुश्किल से सीती है याम तोर पे लोग इसको हैमिंग या तुर्पाई करके कवर करते हैं तो टेलर्स को इसलिए दिये जाता है कि वो बाकाइदा निडल्स के साथ या बाकाइदा अपनी मिशीन के साथ जो है वो इनको सीते हैं मैंने 18.200 या अपनी मिशीन में लगा रिखी है साइड्स मैंने मोड ली है अब मैं बिल्कुल नीचे वाला किनारा मोड़ूँगी जो कि इससे भी मोटा हो जाएगा ठीक है यहाँ पे मेरे तीन टरंड बने हैं तीन फोल्ड जबके यहाँ पे जब मैं इसे फोल्ड करूँगी तो आप देख सकते हैं किनारे को थोड़ा पका करें और यह स्टिच हो चुका है बहुत नीट वेल्वेट स्टिच करते विए टांका जो है वह आप मीडियम रखेंगे बहुत चोटा टांका नहीं रखेंगे वेल्वेट की ये शरुट जो है वो घर पर ही स्टिच की गई है और इसके किनारे जो है वो हमने प्रॉपर मशीन से स्टिच किये हैं यहाँ रहे है इसके चौक I hope कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को लाइक कीजेगा, शेयर कीजेगा और जिन लोग ने अब तक मेरा चानल सब्सक्राइब नहीं किया कारेंडली वो इसे सब्सक्राइब कर लीजेगा आप देख सकते हैं कि बिल्कुल नीट किनारा जो है वो हमने मिशीन की मदद से ही पका मूर रखा है आज की वीडियो बस शेहीं तक इजाज़त दीजे, अल्ला हाफिस